दोस्तों, अगर आप भी एक जॉब सीकर हैं, विदेश जा करके जॉब करना चाहते हैं, करियर में एक नया उछाल देना चाहते हैं, सेटल होना चाहते हैं, तो आज का वीडियो को देखना ही चाहिए, क्योंकि आज हम बात करेंगे ऐसा एक कंट्री जहां अभी हर कोई जाना चाहता है, हर कोई उस कंट्री में जाकर काम करना चाहता है। जी हाँ दोस्तों, ये कंट्री का नाम है croatia. Croatia का नाम आपने पहले भी सुना होगा, मेरा कई वीडियो आपने देखा होगा। अगर आपने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब किया हो, अगर आप मेरा रेगुलर व्यूअर हैं तो आप जानते ही होंगे कि croatia क्या है, कैसा कंट्री है। ठीक है, तो जो भी मेरा चैनल पे नए हैं उनके लिए बता दूं कि croatia एक बहुत ही बेहतर कंट्री साबित हो रहा है दोस्तों। और ये पहले तो European country में था, लेकिन अभी Schengen Zone में भी शामिल हो चुका है। और शामिल होने के बाद इस कंट्री का craze ऐसे बढ़ रहा है कि हर कोई croatia जाकर के सेटल होना चाहता है। और हो क्यों ना, क्योंकि यहाँ का क्या पॉलिसीज़ हैं जिस पॉलिसी के माध्यम से आप आसानी से वीज़ा ले लेते हैं और क्या-क्या बेनिफिट्स मिलता है दोस्तों, आज मैं आपको विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर भी करें। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं जो आपका करियर के लिए बहुत बड़ी हेल्प हो सकती है। अगर आप एक जॉब सीकर हैं, अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अपना करियर में कुछ नया करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो बिना समय गंवाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashok Kumar Sahu, career coach, और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा channel Lavanya global career planner YouTube channel पर। Croatia, Croatia देखिए दोस्तों, ये बहुत ही सुंदर, बहुत ही बेहतर कंट्री है जहां पर आप जा करके आसानी से अपना जीवन को बिता सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि यहाँ का रूल्स एंड रेगुलेशंस, यहाँ का क्लाइमेट, यहाँ के लोग, यहाँ का भाषा, यहाँ के जो एटमॉस्फेयर है दोस्तों, बहुत ही बहुत ही फ्रेंडली है आपके लिए, जहाँ पर आप ना सिर्फ जाके रहेंगे बल्कि अच्छा खासा इनकम भी कर सकते हैं। बात करते हैं कि कौन यहाँ पर जॉब अप्लाई कर सकता है। अगर आप एक भारतीय नागरिक हैं, इंडियन सिटीजन हैं और आप अगर नौकरी करना चाहते हैं तो यहाँ पर बस टेंथ क्लास पास हैं तो आप यहाँ पर जॉब अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे जॉब अवेलेबल रहता है, जैसा कि फूड डिलीवरी ड्राइवर, ठीक है, लाइट व्हीकल ड्राइवर। इसके अलावा हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट की बात करें तो आप जा सकते हैं as a waiter, as a housekeeper, as a chef. Chef की बात करें तो इसमें बहुत डिफरेंट पोजीशंस होते हैं, जैसे कि कॉमी वन, कॉमी टू, कॉमी थ्री, डीसीडीपी, सीडीपी, कई तरह के पोजीशंस होते हैं, कई तरह के कुजीन होते हैं दोस्तों। और सबसे ज़्यादा जो डिमांड होता है वो है किचन डिपार्टमेंट का। अगर आपने होटल मैनेजमेंट डिग्री या डिप्लोमा किया है तो इसमें आप बेहतर करियर बना सकते हैं। दूसरी बात, अगर आपने पढ़ाई लिखाई नहीं भी किया है ज़्यादा, सिर्फ टेंथ पास है, लेकिन आपके पास एज ए शेफ का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें जा सकते हैं, जीवन को एक नया आयाम दे सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा भी आईटी कंपनीज में जॉब मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है, कंस्ट्रक्शन लाइन में जॉब मिल जाता है यहाँ पर, और वेयर हाउस में तो कई जॉब मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है, फ्रूट पैकिंग में जॉब मिल जाता है, फार्मिंग में जॉब मिल जाता है, ड्राइविंग में जॉब मिल जाता है। तो अगर जॉब की बात करें तो आपको तमाम तरह के इंडस्ट्री में जॉब मिल जाता है, बशर्ते आपको पता ये लगाना है कि आपका स्किल्स क्या है, और जो आपका स्किल्स है उसी के हिसाब से अगर जॉब ढूंढते हैं दोस्तों तो आसानी से आपको जॉब मिल जाता है। जॉब तो मिल जाएगा, लेकिन डॉक्यूमेंट्स क्या क्या जरूरत पड़ता है, तो देखिए मैं पहले वीडियो में भी बताया था कि सबसे पहले आपके पास होना चाहिए पीसीसी। लेकिन अब जो नया अपडेट चल के आ रहा है दोस्तों वो ये है कि पीसीसी अगर आप अप्लाई कर रहे हैं पासपोर्ट ऑफिस के द्वारा तो थोड़ा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो इनिशियल स्टेज पे जब तक आप अपना वर्क परमिट अप्लाई करें उसके लिए आप अपना लोकल पुलिस स्टेशन से पीसीसी दे करके काम चला सकते हैं। समझ गए आप, बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हुई, ठीक है। जैसे ही आपने अप्लाई किया जॉब के लिए और जब आप अप्लाई कर रहे हैं वर्क परमिट के लिए तो उस दौरान आप अपना लोकल पुलिस स्टेशन वाला जो पीसीसी है दोस्तों उसे सबमिट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, जब आप वीएफएस जाते हैं सबमिशंस के लिए तो उस टाइम आपको कंपलसरी जो पासपोर्ट ऑफिस वाला पीसीसी है वो जरूरत पड़ेगा दोस्तों। इसके अलावा सारा डॉक्यूमेंट्स पर आपको पता ही है, जैसे कि आपको आपका एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, पासपोर्ट होना चाहिए, एक्सपीरियंस लेटर होना चाहिए, ठीक है, और जो भी तमाम तरह के जैसे सीवी है, कवर लेटर है, ये सारा डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होता है। प्रोसेस की बात करें, कई लोगों का ये भी डाउट्स था कि अब कितना दिन का प्रोसेस लग रहा है शेंजन होने के बाद, तो अभी तक कोई भी यहाँ का रूल्स एंड रेगुलेशन चेंज नहीं हुआ दोस्तों। जैसे ही चेंज होगा मैं आपको इन्फॉर्म जरूर करूँगा। अभी जो प्रोसेस पहले का था उसी प्रोसेस के हिसाब से चल रहा है, ठीक है। लेकिन हाँ, अब जो वर्क परमिट है वो दो महीने का समय लग सकता है, लेकिन अभी तो प्रीवियस टाइम जैसे ही मतलब बीस से पच्चीस दिन का समय लग रहा है। अभी तक वहाँ का जो रूल्स है अभी तक चेंज नहीं हुआ है in terms of visa application या वीज़ा अप्रूवल में, ठीक है, वर्क परमिट अप्रूवल में। अब देखिए, जब आप अप्लाई कर लेते हैं वीएफएस में, तो जैसे कि आज हमें एक वीज़ा मिला है, तो अभी जो समय लग रहा है दोस्तों, जब आप सबमिशन कर देते हैं वीएफएस में उसके बाद तो लगभग बात करें चालीस दिन का समय लग रहा है, क्योंकि हमारा एक जो व्यूअर है वो सबमिशन किया था ऑन ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर, ठीक है, और आज बाईस जनवरी है, तो आज उनका वीज़ा डिलीवर हो चुका है उनको, ओके। तो लगभग आप समझ जाइए कि चालीस बयालीस दिन समय लग रहा है अभी, ओके। कब आप वीएफएस में देने के बाद, तो टोटल समय की बात करें तो लगभग दोस्तों चार महीना करीब का समय लग रहा है अभी croatia का वीजा पूरा होने में। इसका अलावा बात करें कि भाई अभी सबका पसंदीदा कंट्री क्यों है croatia, जैसे देखिए पोलैंड का वीजा रेशियो सेवेंटी परसेंट है, माल्टा का वीज़ा मिलता ही नहीं है, वर्क परमिट आ जाता है लेकिन वीज़ा स्टम्पिंग नहीं होता है, वो अभी हंड्रेड में एक आध दो का हो जा रहा है, ठीक है। अब बात करें और दूसरे कंट्री का, तो वहाँ भी वीज़ा मिलना इतना आसान नहीं है, लेकिन croatia एक ऐसे कंट्री है जहाँ पर आप समय बचा लेते हैं, ठीक है। आप शेंजन में जा रहे हैं और आप अच्छा खासा सैलरी मिल रहा है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर food and accommodation by company provide होता है। और, और क्या चाहिए आपको, बाकी जो कंट्री मिलता है आपको सारा फैसिलिटीज़ croatia में मिल जाता है। तो इसीलिए अभी सबका चहेता बन चुका है croatia. और दोस्तों ये बोलना चाहूँगा कि भाई जितना जल्दी हो सके आप भी अप्लाई करके वीज़ा ले लो, अन्यथा होगा ये कि जैसे माल्टा पहले कोई जानता नहीं था, लेकिन अचानक ऐसे लोग टूट पड़े <laughs> ठीक है, आ, माल्टा में, अब माल्टा में वीज़ा मिलना मुश्किल हो गया है। अब नेक्स्ट डेस्टिनेशन आ गया है croatia. कुछ दिन के बाद मैं बता रहा हूँ आपको, croatia में भी वीज़ा मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा, लोग जा भी नहीं पाएंगे जैसे अभी माल्टा में हो रहा है, ठीक है। इतने एप्लीकेशन हो जाएंगे कि एप्लीकेशन अप्लाई करेंगे आप तो आपको वीएफएस में स्लॉट ही नहीं मिल पाएगा, ओके। फिर आपको भी वीज़ा मिलना मुश्किल हो जाएगा। मेरा बात का ध्यान रखिएगा, मेरा बात को याद रखिएगा। और हाँ, जब ये बात हो जाएगा तब मैं डेफिनेटली इस वीडियो को दोबारा आपको दिखाऊंगा मैं कि हाँ ऐसा हुआ था, मैंने बताया था, ओके। ये मैं बता रहा हूँ मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस का, क्योंकि मैं माल्टा के बारे में जानता था, जब माल्टा को कोई जानता नहीं था उस टाइम मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है। और आज आलम यह है कि आज माल्टा के लिए वीएफएस में स्लॉट ही नहीं मिल पाता, ठीक है। उसी तरह croatia के भी जरूर होगा दोस्तों। तो जितना जल्दी हो सके, ठीक है, समय रहते आप भी यहाँ पर जंप मार लीजिए और वहाँ से आप कहीं भी जा सकते हैं यार, क्योंकि शेंगन में है तो आप, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट। आशा करता हूँ आपका समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि कितना इंपॉर्टेंट है अभी आपको जॉब अप्लाई करना croatia, और लोगों को क्यों पसंद कर रहे हैं croatia को। बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस आना चालू हो चुका है croatia जॉब्स के लिए, ठीक है। अगर आप फाइंड आउट करते हैं ऑनलाइन चेकिंग तो पता चल जाएगा। तो आप क्यों पीछे रहे हैं यार, देख लीजिए, अपना करियर की सवाल है, ठीक है। तो thank you so much for watching. आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अगर आप पहले बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूँ। So thank you so much for watching. मिलते हैं इसी तरह का एक नए वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दीजिए इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।